सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि फ़ोन पे अगर आप लॉगिन कर रहे हैं या अगर आपका फ़ोन पे दोस्तों लॉगिन नहीं हो पा रहा है और इस तरीके से दोस्तों लिख करके आ रहा है account blocked your PhonePe account this blockade for security reason please please to ContactSupport PhonePe, यानी कि दोस्तों फ़ोन पे कस्टमर केयर से हमें सपोर्ट करने के लिए बोला जा रहा है। तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है दोस्तों। अगर आपका भी दोस्तों फ़ोन पे अकाउंट के अंदर इस तरीके से दोस्तों किसी भी कारण से प्रॉब्लम आ रहा है तो इसको किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं, किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। मेरे पास काफ़ी लोगों का कमेंट आ रहा था, जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता होगा, मैंने आज से कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियोस बनाया था जिसमें मैंने आप सभी को बताया था कि आप किस तरीके से phonepe unable to processed वाला जो प्रॉब्लम आ रहा था फ़ोन पे अकाउंट लॉगिन करने से पहले, वो प्रॉब्लम को दोस्तों मैंने उस वीडियो में सॉल्व करके दिखाया था। और आज मुझे दोस्तों काफ़ी लोग मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर रहे थे कि सर इस तरीके का प्रॉब्लम हमारे साथ आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम आपका किस तरीके से सॉल्व होगा इस वीडियो में आज हम बताने वाले हैं। आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर आपका फ़ोन पे अकाउंट लॉगिन नहीं हो रहा है, इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है, तो वीडियो पूरा देखना और वीडियो को लाइक करके चैनल को भी आपको सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको फ़ोन पे एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब जैसे दोस्तों हम यहाँ पर फ़ोन पे एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, यहाँ पर आपको अपना mobile number डाल करके प्रोसीड करना है। अब याद रखना दोस्तों, जिस जिस mobile number से आप फ़ोन पे अकाउंट चला रहे थे उसी mobile number को आपको डालना है और प्रोसीड करना है। या आप दोस्तों जिस नया फ़ोन पे अकाउंट अगर आपने अभी यहाँ पर बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो आपका जो भी mobile number आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक होगा उसी mobile number को डाल के प्रोसीड करेंगे। चलिए मैं डालता हूँ और उसके बाद आगे दिखाता हूँ। जैसे दोस्तों हम प्रोसीड कर रहे हैं, हमारे सामने इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसका एक हम स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। आपको भी दोस्तों इसी तरीके से एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में चले जाना है, ध्यान से देखना और जैसा मैं बता रहा हूँ उसी तरीके से करना है। आपको यहाँ पर सर्च बार में जाना है दोस्तों, यहाँ पर सर्च बार में जाने के बाद आपको फ़ोन पे लिख के सर्च करना है। सॉरी, यहाँ पर मैंने जो है किड्स वगैरह में यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया है। यहाँ पर चलिए इसमें क्लिक करके और यहाँ से दोस्तों जा करके जो है आपको फ़ोन पे लिख के सर्च कर देना है। और जैसे दोस्तों फ़ोन पे लिख के सर्च करेंगे, आपको दोस्तों इस एप्लीकेशन को देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर क्या करना है, अनइंस्टॉल कर देना है, डिलीट कर देना है। अब जैसे दोस्तों हम यहाँ से डिलीट कर देंगे, उसके बाद आपको क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों आपको जैसे अनइंस्टॉल कर देते हैं, आपको मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में दोस्तों मैंने पिन कर दिया फ़ोन पे एप्लीकेशन का लिंक लेटेस्ट वर्जन का, वहां से आपको डाउनलोड करना है। वहां से दोस्तों आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। डायरेक्ट आपको डाउनलोड नहीं करना है, जहां से मैंने जो लिंक दिया है वहां से क्लिक करके डाउनलोड करना है। तो ये एप्लीकेशन दोस्तों देख सकते हैं, फ़ोन पे एप्लीकेशन जो हमारा डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। इसको हम पूरा डाउनलोड होने देते हैं, उसके बाद सारा प्रोसेस आपको हम लाइव दिखाते हैं। तो यहाँ पर याद रखना है, आपको प्ले स्टोर से डायरेक्ट डाउनलोड नहीं करना है, जैसा मैंने बताया उसी तरीके से करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है और कमेंट बॉक्स में भी मैंने पिन कर दिया, वहां से डायरेक्ट डाउनलोड करना। अब डाउनलोड होने के बाद हम यहाँ पर ओपन में क्लिक करेंगे, उसके बाद सारा प्रोसेस हम लाइव देखने वाले किस तरीके से सुधार करना है।
उसके बाद दोस्तों फाइनली यहाँ पर जो है PhonePe application latest version में हम लोगों ने डाउनलोड कर लिया है। ओपन में क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर दोस्तों ऑटोमेटिक आपका mobile number आ जाएगा। अब इसी mobile number को आपको डाल करके लॉगिन करना है जिससे आप PhonePe चलाना चाहते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर नंबर डालने के बाद हम प्रोसीड करते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस हम लोग देखेंगे। तो चलिए mobile number डाल देते हैं। उसके बाद भी दोस्तों इस तरीके का अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको दोस्तों घबराने की जरूरत नहीं है। मैंने जैसे कि आपको बताया था आपको एक स्क्रीनशॉट लेना है, मैंने दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ContactSupport, आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे दोस्तों हम यहाँ पर क्लिक करते हैं इस तरीके का आपके सामने लोडिंग लेगा पेज, और ध्यान से देखना सारा स्टेप्स आपको मैं दिखा रहा हूँ उसी तरीके से। उसके बाद यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना mobile number डाल के नेक्स्ट करना है। चलिए मैं mobile number डाल, mobile number डाल देता हूँ। Mobile number आपको यहाँ पर उसी mobile number को डालना है जो mobile number आप फोन पे चलाना चाहते हैं और वो आपका जो है ब्लॉकेड अभी लिख के आ रहा है। तो यहाँ पर mobile number डाल के नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने I am not robot का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आपको I am not robot में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ, यहाँ पर आपको क्या करना है, सबमिट ओटीपी में क्लिक करना है। आपके mobile number पे दोस्तों एक ओटीपी भेजा जाएगा, देख सकते हैं इस mobile number पे ओटीपी दोस्तों डाल के सबमिट पे क्लिक करेंगे, जिससे आप PhonePe बनाना चाहते हैं, चलाना चाहते हैं। तो ओटीपी डाल के हम सबमिट करते हैं। फाइनली दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर जो है ओटीपी डाल दिया है। ओटीपी जैसे डाल दोगे आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। बस ध्यान से आपको देखते जाना है और मैं आपको दिखा रहा हूँ उसी स्टेप को आपको कंप्लीट यहाँ पर फॉलो करना है। तो यहाँ पर आपको काफी तरीके का रीजन आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। तो आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देखते हैं PhonePe account रिलेटेड। आपको दोस्तों PhonePe account रिलेटेड में आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखते हैं आपके सामने क्या क्या प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हमें अनेबल टू चेंज पासवर्ड वगैरह प्रॉब्लम इस तरीके का आ रहा है। तो हमें दोस्तों प्रॉब्लम जो हो रहा है हमारा ब्लॉकेड, ब्लॉकेड लिख करके आ रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको कैंसिल करेंगे और ब्लॉकेड को हम यहाँ पर चूज करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बैंक अकाउंट रिलेटेड यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है रीजन। एंड यहाँ पर आपको रीजन अगर आपको देखने को नहीं मिलता है, जो रीजन आपका जो प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, अदर इशू में आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों अदर इशू में क्लिक करना है एंड आपका जो भी आपने स्क्रीनशॉट लिया था उसको यहाँ पर ऐड फाइल में क्लिक करना है इस तरीके से। और दोस्तों वो स्क्रीनशॉट को आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है और यहाँ पर आपको लिख देना है प्लीज अनलॉक PhonePe account. तो यहाँ पर चलिए मैं प्लीज यहाँ पर PhonePe account यहाँ पर unblock लिख के और यहाँ पर सेंड करना है। तो चलिए मैं सेंड करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लिख दिया है Phonepe account blockade problem और यहाँ पर प्लीज unblock Phonepe account. तो यहाँ पर आपके सामने भी इस तरीके का आपको लिख देना है और लिखने के बाद आपको इस सेंड बटन में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने इस तरीके का पेज आपका लोडिंग लेगा और थोड़ा सा यहाँ पर आपके सामने सक्सेसफुल का मैसेज आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों देखते हैं ट्रैक में यहाँ पर सबमिटेड सक्सेसफुल एंड यहाँ पर दोस्तों आपका अकाउंट जो है सक्सेसफुल यहाँ से दोस्तों यहाँ पर जो है PhonePe कस्टमर केयर के पास दोस्तों चला जा चुका है। अब वो phonepe कस्टमर केयर का जो आपका जो एजेंट है, अधिकारी है, वो आपका दोस्तों चेक करेगा, जो आपने स्क्रीनशॉट दिया, जो प्रॉब्लम हो रहा था उस प्रॉब्लम को दोस्तों रिजॉल्व कर देगा। और उसके लिए दोस्तों आपको 24 से 48 घंटे का टाइम लगता है। 24 से 48 घंटे के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है 100% दोस्तों आप phonepe account को लॉगिन कर पाएंगे। तो ये प्रोसेस था दोस्तों जो मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया। बिल्कुल दोस्तों सही तरीके से मैंने समझाने के, एक्सप्लेन करने की कोशिश किया है। वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना। अगर आपके मन में किसी प्रकार का इसके अलावा भी दोस्तों कोई सवाल होगा नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।